एक सिनेरियो कंसीडर करते हैं। पिछले साल की दिवाली के अंदर अर्बन क्लैप कंपनी ने देखा कि उनके पास बहुत सारी डिमांड आ गई है ब्यूटी कैटेगरी के अंदर, लेकिन उनके पास पार्टनर्स की कमी पड़ रही है, जिसकी वजह से काफ़ी सारी डिमांड फुलफिल नहीं हो पा रही है, जिसकी वजह से बिजनेस का लॉस हो रहा है। अब वो चाहते हैं सेम गलती इस वाले दिवाली सीजन में भी ना रिपीट हो, तो वो चाहते हैं बहुत सारे पार्टनर्स को ऑनबोर्ड करना, बट कितने पार्टनर्स को ऑनबोर्ड करें। वो चाहते हैं कुछ टेक्निकल फीचर्स बनाना, लेकिन क्या क्या टेक्निकल फीचर्स बनाएं, कौन से वाले टेक्निकल फीचर्स होंगे जो अच्छे अच्छे मैट्रिक्स को मूव कर रहे होंगे जिस डायरेक्शन में वो चाहते हैं, कौन से बिजनेस डिसीजन लिए जाएं, ये सब पता लगाने के लिए उन्हें पिछले साल के डेटा को एनालाइज करना पड़ेगा और वहां पर काम में आते हैं डेटा एनालिस्ट। data analyst का काम होता है बेसिकली रॉ डेटा को लेना और उसको एक मीनिंगफुल चीज में कन्वर्ट कर देना, सो that business के लोग जो हैं, जो कि मैनेजर्स होते हैं या फिर जो सीएफओज होते हैं, ऊपर तक जाते हैं जो लोग, वो डिसीजन ले सकें और वो बता सकें कि हाँ ये चीज़ों की रिक्वायरमेंट है कंपनी के अंदर, सो that फिर प्रोडक्ट मैनेजर्स जो हैं वो उस प्रोडक्ट को निकाल सकें, या फिर जो भी कैटेगरी मैनेजर हैं या जो भी ऑपरेशंस मैनेजर हैं वो सब उस डेटा के साथ काम करें, सो that इस साल का या फिर इस क्वार्टर का जो भी कोटा है, इस साल का जो भी रिजल्ट है वो फ्रूटफुल रह सके। ठीक है, तो डेटा एनालिस्ट का काम होता है बेसिकली हेल्प करना। डेटा आजकल हर कंपनी के अंदर बहुत सारा हो गया है, तो उस डेटा की हेल्प से आप लोग कैसे कंपटीशन से आगे निकल सकते हो, उससे कैसे आप लोग मीनिंगफुल इंसाइट निकाल सकते हो, उसको कैसे आप लोग कन्वर्ट कर सकते हो, इंटरप्रेट कर सकते हो। एक ऐसी टर्म है जो कि उन लोगों को भी समझ में आए जिनको पता नहीं डेटा से होता क्या है। ठीक है, जिनको डेटा बिल्कुल समझ में नहीं आता उनको भी समझा देना काम होता है डेटा एनालिस्ट का। ठीक है, तो हमें ये समझ में आ गया डेटा एनालिस्ट का काम क्या है। आज की वीडियो हम समझने वाले हैं डेटा एनालिस्ट के रोडमैप के बारे में। बहुत ही इंपॉर्टेंट फील्ड है, बहुत ही डिमांडिंग फील्ड है। आजकल काफ़ी सारी कंपनीज को, मतलब ऑलमोस्ट सभी कंपनीज को डेटा एनालिस्ट की रिक्वायरमेंट होती ही है। तो आप लोग कैसे एक डेटा एनालिस्ट बन सकते हो, क्या क्या प्री रिक्विजिट्स हैं, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, क्या क्या आप लोगों के लिए स्किल्स होनी चाहिए, कैसे आप लोगों को रेज्यूमे बनाना है, कौन कौन सी कंपनीज जॉब दे रही होती हैं और किस तरीके से आप लोग उन इंटरव्यूज को एस कर सकते हो, इसी के अराउंड ये वीडियो है। और बहुत सारी एक्चुअल जो रियलिटी है, इंडिया की जो रियलिटी है डेटा एनालिस्ट के अराउंड, वो बता रहा हूँ। कुछ कुछ हार्श रियलिटी भी होगी यार इस वीडियो के अंदर, तो ज़्यादा माइंड मत करना। बिल्कुल ऑथेंटिक चीज़ जो आजकल चल रही है ना इंडिया में डेटा एनालिस्ट रोल के अराउंड, वो सारी सारी बात करेंगे। इसके अलावा जो फ्यूचर स्कोप है डेटा एनालिस्ट के अराउंड उसकी बात करेंगे। तो डेटा एनालिस्ट का पूरा का पूरा रोड मैप जिसकी बहुत दिनों से डिमांड थी, वो आज हम बात करने वाले हैं। पहले बात करते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटीज की कि डेटा एनालिस्ट करते क्या हैं। तो वैसे मैंने आपको बता दिया डेटा एनालिस्ट करते क्या हैं। बेसिकली इनका काम होता है डेटा को एनालाइज करना। उसको एनालाइज करने के लिए मल्टीपल चीज़ें कर रहे होते हैं, वो क्लासीफाई कर रहे होते हैं डेटा को कि कौन से वाले डेटा को उठाना है हमें, क्योंकि डेटा मल्टीपल अलग अलग रिसोर्सेज से आ रहा होता है आजकल कंपनीज के पास, राइट। उसको असेंबल करना एक जगह पर, उसको क्लीन करना मतलब रिडंडेंसी को हटाना या फिर इरेलीवेंट डेटा को उसमें से उड़ाना, वो सारा सारा काम। Then उसको इंटरप्रेट करना, उसको एनालाइज करना। इंटरप्रेट करना मतलब उसको ऐसी फॉर्म में चेंज कर देना सो that managers लोग समझ सकें उसको। बेसिकली ग्राफ वगैरह बनाना उसके अराउंड, उससे एस्टिमेशंस वगैरह निकालना, फ्यूचर प्रेडिक्शंस करना, ये सारा सारा काम होता है डेटा एनालिस्ट का। ठीक है, और बहुत ज़्यादा डिमांडिंग फील्ड है ये। प्री रिक्विजिट्स की बात करते हैं, अगर आप लोगों को डेटा एनालिस्ट बनना है तो क्या क्या चीज़ें आपकी रिक्वायरमेंट होगी। तो आप लोगों को पता होना चाहिए मैथमेटिक्स एंड स्टेटिस्टिक्स के बारे में, ये एक मस्ट है। आप लोगों को मैथमेटिक्स और स्टेटिस्टिक्स की नॉलेज बहुत अच्छी होनी चाहिए, बैचलर्स डिग्री होनी चाहिए। वैसे रिकमेंडेड होता है कि आप लोगों को अगर मैथमेटिक्स के अंदर या फिर सीएस के अंदर बैचलर्स डिग्री है तो आप लोगों को प्रेफर किया जाएगा, लेकिन फ़र्क नहीं पड़ता। मैंने देखा हुआ है काफ़ी सारे लोगों को जिनको जो मार्केटिंग में हैं, इवन आर्ट्स के जो लोग हैं, वो भी अगर उनको उनकी नॉलेज अच्छी है मैथमेटिक्स की, स्टेटिस्टिक्स की, तो वो भी डेटा एनालिस्ट बन जाते हैं कंपनीज के अंदर, ठीक है। तो what matters more is your skill in mathematics and statistics. आप लोगों का काफ़ी सारी कंपनीज के अंदर कॉलेज भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। तो बेसिकली डेटा एनालिस्ट के अराउंड ये मैंने बहुत देखा है कि बायस बहुत सारा है इसके अंदर, ठीक है, डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा है डेटा एनालिस्ट के अंदर। आप लोगों का जितना अच्छा कॉलेज होगा उतना ही आसान आप लोगों के लिए जॉब मिलना होगा इसके अंदर, ठीक है। Then job profiles क्या क्या हो सकती हैं, तो डेटा एनालिस्ट तो होती है एक जॉब प्रोफाइल, लेकिन उसी अम्ब्रेला के अंदर मल्टीपल और चीज़ें भी आती हैं। मार्केटिंग एनालिस्ट हैं, बिजनेस एनालिस्ट है, रिसर्च एनालिस्ट है, रिस्क एनालिस्ट है, ऑपरेशंस एनालिस्ट है। ये सब के सब बेसिकली जो स्किल्स रिक्वायर्ड होती है ना, उनसे आप लोग इनमें से किसी में भी अप्लाई कर सकते हो। आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से, अगर आप लोग अभी तक बने हुए इस वीडियो पर तो जरूर लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना अगर नहीं हो तो। कंटिन्यू करते हैं। तो अब नेक्स्ट बात करते हैं स्किल्स के बारे में, कौन कौन सी स्किल्स आप लोगों को पता होनी चाहिए। सबसे पहले एक्सेल। एक्सेल के अंदर भी ये नहीं आप लोगों को बस नॉर्मल एक्सेल आता है, एडवांस लेवल का एक्सेल आप लोगों को आना चाहिए। बेसिकली इसके अंदर ये है यार डेटा एनालिस्ट के अंदर कि आप लोग क्वालिफाइड हो या फिर ओवर क्वालिफाइड हो। ओवर क्वालिफाइड को ही एज मिल रही होती है क्योंकि कॉम्पिटिशन बहुत ज़्यादा हाई है। This is the harsh reality of becoming a data analyst in India. Excel के अंदर भी आप लोगों को एडवांस्ड एक्सेल पता होना चाहिए, एडवांस फंक्शंस पता होना चाहिए, वी लुकअप्स पता होना चाहिए, मैक्रोस, चार्ट्स, राइट, ये सब चीज़ें पता होनी चाहिए। Then sequel आप लोगों को मतलब स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज आप लोगों को अच्छे से पता होनी चाहिए। सिर्फ बहुत ईजी लेवल के नहीं, इंटरमीडिएट भी नहीं, एडवांस कंसेप्ट इन सीक्वल आप लोगों को पता होना चाहिए, which are like जैसे नॉर्मल चीज़ें तो हो गई आप लोगों की एग्रीगेट फंक्शंस, जॉइंस वगैरह, व्यूज़ जो होते हैं, जनरलाइज्ड व्यूज़, लेकिन उसके अलावा आप लोग कैसे क्वेरी को ऑप्टिमाइज कर सकते हो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। ट्रिगर्स वगैरह, ट्रांजेक्शन्स वगैरह, ये सब चीज़ें आती हैं एडवांस सीक्वल के अंदर। ये सब आप लोगों को कैसे सीखना है तो इनकी लिंक मैं डाल दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर। कुछ कोर्सेज हैं जिनको अगर आप लोग फॉलो कर लोगे तो आप लोग ईजिली इनको वन वन मंथ्स के अंदर ईजिली सीख सकते हो, ठीक है। 1 मंथ के अंदर आप लोग चाहो तो दोनों को पैरेलली चला के बहुत ईजिली एडवांस लेवल का एक्सेल और एडवांस लेवल का सीक्वल सीख सकते हो। Then हम बात करते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की। तो programming language as such required नहीं होता एक डेटा एनालिस्ट को, लेकिन जिस तरीके का कॉम्पिटिशन है वो ऐसा है कि जितनी ज़्यादा चीज़ें आप लोगों को पता होंगी उतने ही ज़्यादा आप लोगों के हायर होने के चांसेस ज़्यादा होंगे। तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर ये है पाइथन, are और सैस। पाइथन अगर आप लोगों को अच्छे से पता होगा, पाइथन के अंदर भी वैसे कुछ कुछ लाइब्रेरीज होती हैं, लाइक आपकी डेटा मैनिपुलेशन की जो लाइब्रेरीज होती हैं पांडास, नमपाई, ये सब चीज़ें अगर आप लोगों को पता है तो आप लोगों को एक एज मिलेगा श्योरली। Then आप लोगों को अगर आर पता है तो बेसिकली कंपनीज के ऊपर डिपेंड करता है, कुछ कुछ कंपनीज होती हैं जो कि पाइथन में काम कर रही हैं, कुछ कंपनीज are में काम कर रही हैं, कुछ बैंकिंग वाली जो कंपनीज होते हैं मोस्टली बार्कलेज और सिटी बैंक, ये सब आपका सैस भी यूज़ कर रही होती हैं। तो ये सारी सारी आप लोगों की प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस ही हैं बेसिकली, ठीक है, जो कि आप लोग सीख सकते हो। इनके अंदर आप लोगों को ज़्यादा एडवांस नहीं जाना होता, ठीक है। इसके अंदर ये नहीं आप लोगों को प्रॉपर ऊप्स वगैरह सीखने हैं, इसके अंदर एल्गोरिदम्स वगैरह सीखनी है जो मशीन लर्निंग के एल्गोरिदम्स होती हैं। डेटा एनालिस्ट बनने के लिए इतना ज़्यादा रिक्वायर्ड नहीं होता, लेकिन अगर आप लोगों को ज़्यादा चीज़ें पता होंगी तो वो आप लोगों के लिए ही बेनिफिशियल होगा, जिनसे आप लोग प्रोजेक्ट्स वगैरह बनाओगे, जिनसे आप लोग अपने रेज्यूमे को हाईलाइट कर रहे होगे, वो भी हम बात कर रहे होंगे बाद में। तो ये आपकी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होगी, इनमें से कोई एक भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती होगी तो बहुत अच्छी बात है।
I would prefer Python, क्योंकि पाइथन को अगर आप लोगों ने सीख लिया तो उसके बाद आप लोगों के data scientist अगर आप लोगों को बनना है तो वहाँ पर भी आप लोगों की हेल्प कर रहा होगा। Then visualisation tool, तो बेसिकली डेटा विजुअलाइजेशन टूल होते हैं कुछ कुछ, पावर बीआई आप लोगों का माइक्रोसॉफ्ट का है, टेब्लू है आप लोगों का सेल्सफोर्स का। तो ये सारे सारे आप लोगों के टूल्स हैं जिनसे आप लोग डेटा को विजुअलाइज कर सकते हो, डेटा को एक जगह मल्टीपल जगहों से ला ला के डेटा को एक जगह रख सकते हो, कंडेंस कर सकते हो, और ये सारी चीज़ें आप लोग कर सकते हो इन टूल्स के अंदर, ठीक है। तो ये टूल्स कैसे चलाने हैं, कैसे इनके अंदर डेटा को विजुअलाइज करना है, ये सब चीज़ें आप लोगों को पता होनी चाहिए। Then soft skills, soft skills बहुत ज़्यादा हाईली रोल प्ले कर रही होती हैं आप लोगों के इंटरव्यू सिलेक्शन के अंदर। Then आप लोगों की सैलरी नेगोशिएशन के अंदर भी सॉफ्ट स्किल्स का बहुत बड़ा रोल होता है। आप लोगों की वैसे कंपनीज पर डिपेंड करता है कि आप लोगों की कंपनीज ज़्यादा प्रेफर कर रही हैं टेक्निकल स्किल्स को या फिर सॉफ्ट स्किल्स को। मैनेजमेंट एनालिटिक्स वाली कंपनीज जो होंगी वो ज़्यादातर फोकस करेंगे आप लोगों की सॉफ्ट स्किल्स के अंदर। सॉफ्ट स्किल्स जैसे कि आप लोगों की कम्युनिकेशन स्किल्स, आप लोगों का टाइम मैनेजमेंट स्किल, आप लोगों की problem solving skills, right, analytics skills, ये सब सारी मैटर करेंगी उन कंपनीज के अंदर। लेकिन जो आप लोगों की बेसिकली जो स्टार्टअप्स होते हैं, फास्ट मूविंग कंपनीज हैं, वहाँ पर आप लोगों की टेक्निकल स्किल्स को देखा जाता है। वो लोग ये समझते हैं कि अगर आप लोगों को टेक्निकल चीज़ें आती हैं तो बिजनेस तो हम लोग आपको बहुत जल्दी सिखाई देंगे, ठीक है। तो इसके अंदर यही है, आप लोगों से पहले से एक्सपेक्ट नहीं करता कि आप लोगों को बिजनेस भी अच्छे से रन करना आता हो, लेकिन अगर आप लोगों की नॉर्मल कॉमन सेंस वाली चीज़ जैसे कि छोटे मोटे जो क्वेश्चन होते हैं एनालिटिक्स के अंदर, क्वांटिटेटिव क्वेश्चन होता है, एप्टीट्यूड वगैरह जो होता है, ये सब आप लोगों का स्ट्रॉन्ग है तो बिजनेस तो आप लोग सीख ही लोगे कंपनी के अंदर आके, ठीक है। आप लोगों के बेसिकली इंटरव्यूज के अंदर राउंड होते हैं, लॉजिकल राउंड, टेक्निकल राउंड और एचआर राउंड। तो टेक्निकल राउंड के अंदर मोस्टली आप लोगों का सीक्वल पूछा जाता है, ठीक है। तो सीक्वल हमें एडवांस लेवल तक पता होना चाहिए if we are serious to get a job in that company, क्योंकि टेक्निकल इंटरव्यू का मतलब सीक्वल ही होता है ज़्यादातर, ठीक है। मोस्टली मैंने देखा है सीक्वल ही होगा टेक्निकल अगर इंटरव्यू बात हो रही है तो ये हो गया। उसके अलावा आप लोगों को प्रोग्रामिंग के अंदर बहुत ही बेसिक बेसिक चीज़ें पूछेंगे, हो सकता है आप लोगों से थोड़ी बहुत टर्मिनल की कमांड वगैरह पूछ लें, लेकिन वो बहुत ऊपर ऊपर से पूछ रहे होंगे और that won't matter much in your selection, ठीक है। जो मैटर कर रहा होगा वो होगा सीक्वल। Then Excel के अंदर आप लोगों से वो पूछ लेंगे मल्टीपल चीज़ें जो मैंने आप लोगों को बताई, एडवांस कंसेप्ट आप लोगों को पता होना चाहिए, मैक्रोज वगैरह। उसके अलावा लॉजिकल के अंदर आप लोगों के वही जो नॉर्मल एप्टीट्यूड राउंड होता है, ठीक है। एप्टीट्यूड राउंड के अंदर पूछ लिया सपोज कि इस कमरे के अंदर कितनी फुटबॉल्स आ सकती हैं, इस टाइप के, या फिर रैपिड फायर राउंड हो गए, तो उसके अंदर आप लोगों को देखा जाता है कितना ज़्यादा आप लोग क्रिटिकल थिंकिंग कर सकते हो। आप लोगों की कम्युनिकेशन स्किल जितनी ज़्यादा स्ट्रांग होंगी उतना ही ज़्यादा आप लोगों को एक एज मिलेगा, क्योंकि data analytics का मतलब क्या है, डेटा एनालिस्ट का काम क्या है, बेसिकली उनका काम है दूसरों की हेल्प करना, मैनेजर्स वगैरह की हेल्प करना। तो वहाँ पर वो हेल्प कैसे कर सकते हैं, जब वो अच्छे से प्रेजेंट कर रहे होंगे, अच्छे से कम्युनिकेट कर रहे होंगे। तो विजुअल कम्युनिकेशन हो गया, मतलब डेटा किस तरीके से डॉक्यूमेंटेशन वगैरह बनाना है, किस तरीके से आप लोग प्रेजेंट करते हो डेटा को, वो मैटर करता है, और किस तरीके से आप लोग कन्वे कर रहे होते हो अपनी बात को, वो बहुत ज़्यादा मैटर कर रहा होता है। तो ये हो गया। Then आपका एचआर राउंड होता है। एचआर राउंड के अंदर आप लोगों का दिखा जाता है वही इन दोनों का मिक्सचर हो सकता है एचआर राउंड और कुछ कुछ आप लोगों के कंपनी के फिट, जो कंपनीज की वैल्यूज़ हैं उसके साथ आप लोगों को दिखाया था कि आप लोग कंपनी फिट हो कि नहीं एथिकली। और उसके बाद आप लोगों की सैलरी नेगोशिएशन भी ज़्यादातर इसी राउंड में हो जाती है। तो जितना अच्छा अगर आप लोगों का टेक्निकल राउंड होगा, जितनी ज़्यादा आप लोगों को चीज़ें पता होंगी, जितना अच्छा आप लोगों के पास एक्सपीरियंस होगा, उसी हिसाब से आप लोगों को एक एज मिलेगा और आप लोग वहाँ पे एचआर राउंड के अंदर नेगोशिएट कर सकते हो ऑफर्स के ऊपर। तो अब जरा बात कर लेते हैं रेज्यूमे के बारे में, किस तरीके से आप लोगों को अपना रेज्यूमे बनाना है, because ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। रेज्यूमे ही होता है जो आपको मल्टीपल कंपनीज के अंदर रिप्रेजेंट कर रहा होता है। अगर आप लोगों का रेज्यूमे ही बाहर हो गया तो ये सब चीज़ें फिर किसी काम की नहीं है। तो रेज्यूमे अच्छा बनाना बहुत ही क्रूशियल पार्ट होता है। तो सबसे पहले जानते हैं रेज्यूमे कैसे बनाना है। तो जेडी और कीवर्ड्स की हेल्प से हमें रेज्यूमे बनाना है। जेडी मतलब जॉब डिस्क्रिप्शन। तो अगर आप लोग मल्टीपल कंपनीज में जाओगे तो वहाँ देखोगे वो कंपनी ने बता रहा है कि हमें इन इन चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, ये स्किल उसको पता होनी चाहिए। तो मोस्टली आप देखोगे एक्सेल और सीक्वल तो पता होनी ही होनी चाहिए, ये दोनों चीज़ें तो हर कंपनी बोलती ही बोलती है। उसके अलावा विजुअलाइजेशन टूल के अंदर इन दोनों में से कोई ना कोई एक पता होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि दोनों सिमिलर ही हैं। उसके अलावा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वो डाल देती है, कंपनी टू कंपनी डिपेंड करता है। यहाँ पे कोई कंपनी हो सकता है ज़्यादा एम्फोसाइज करे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के ऊपर, टेक्निकल ज़्यादा जाना चाहे, कोई कंपनी हो सकता है बिल्कुल एम्फोसाइज ना करे। तो बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबल रोल है, ऐसा नहीं है कि यही चीज़ें पता होंगी तभी आप लोग डेटा एनालिस्ट बन सकते हो, ऐसा नहीं है। हर कंपनी की अलग अलग रिक्वायरमेंट है। तो उसके अंदर दूसरा पॉइंट अब ये भी आता है कि कंपनी की रिक्वायरमेंट के हिसाब से आप लोगों को अपना रेज्यूमे भी थोड़ा थोड़ा ट्वीक करना है। जब भी आप लोग किसी कंपनी के अंदर अप्लाई कर रहे हो, if you are serious about going into that company, तो आप लोगों को उस अपने रेज्यूमे को भी मॉडिफाई करना है। आप लोगों को वो चीज़ें डालनी है जो कि आप लोगों की स्किल से मैच कर रही हैं और उस कंपनी के जॉब डिस्क्रिप्शन में वो कीवर्ड्स रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो उस तरीके से आप लोगों को अपना रेज्यूमे को ट्वीक करना है, ऐसा नहीं कि एक ही रेज्यूमे हर जगह भेजे जा रहे हो। उसके बाद आप लोगों को अपने प्रोजेक्ट्स डालने हैं उसके अंदर। अब भैया हम कौन कौन से प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं, तो बेसिकली अगर आप लोगों को थोड़ी बहुत पाइथन आती है तो आप लोग कैगल पर जा सकते हो और वहाँ पर कुछ डेटा सेट लेके आओ और उसके अंदर कुछ कुछ प्रोजेक्ट्स बना सकते हो। कुछ कुछ रिकमेंडर सिस्टम बना दिया आप लोगों ने, कहीं कहीं पर आप लोगों ने मशीन लर्निंग वगैरह लगा दी। आप बोलोगे भाई मशीन लर्निंग वगैरह के लिए डेटा एनालिस्ट के अंदर तो ये सब रिक्वायर्ड ही नहीं होता। तो बेसिकली भाई बात यह है कि बहुत ज़्यादा कट थ्रोट कॉम्पिटिशन है यहाँ पे। तो अगर आप लोग ओवर क्वालिफाइड नहीं हो, ओवर अचीवर नहीं हो, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल होने वाली है, ठीक है। कंपनीज के अंदर बहुत ज़्यादा आ रहे होते हैं एप्लीकेंट्स, तो आप लोग कैसे अपने आप को सेट अपार्ट कर सकते हो वो ज़्यादा मैटर करता है। तो आप लोगों ने कितने पेपर्स पब्लिश कर रखे हैं वो इंपॉर्टेंट है, आप लोगों ने कहाँ कहाँ इंटर्नशिप्स की थी वो बहुत ज़्यादा देखा जाता है। तो बेसिकली अपने आप को सेट अपार्ट करना है, तो मल्टीपल प्रोजेक्ट्स आप लोग बना सकते हो। Then certifications are also very important कि आप लोगों ने कौन कौन से सर्टिफिकेशंस कर रखे हैं। इसके अंदर आप लोगों के लिंक्डइन के अंदर जो सर्टिफिकेशंस आते हैं वो ज़रूर कर लेना। वो उससे एक और फ़ायदा होता है लिंक्डइन के सर्टिफिकेशन से कि लिंक्डइन जब आप लोगों को दिखा रहा होता है, रिक्रूटर्स को दिखा रहा होता है कैंडिडेट्स, तो उन कैंडिडेट्स को ऊपर दिखा रहा होता है जिन्होंने लिंक्डइन का असेसमेंट पास कर रखा होता है, ठीक है। तो लिंक्डइन के अंदर जाके जो भी पाइथन के असेसमेंट है या फिर data analytics के अराउंड जो भी असेसमेंट है वो सारे सारे जाके एक बार सक्सेसफुली दे देना। 10-15 क्वेश्चन होते हैं, वो अगर आप लोगों ने दे दिए तो आप लोग अपने आप ही रैंकिंग में ऊपर आने लग जाओगे। गूगल के सर्टिफिकेशन आ रहे होते हैं, फ्री सर्टिफिकेशन होते हैं, ये सब से सब आप लोगों को लेने हैं सो that आप लोगों की स्किल्स भी इंप्रूव हो और आप लोगों को रेज्यूमे के अंदर दिखाने के लिए भी आप लोगों का सर्टिफिकेशन हो। Then आप लोगों का वर्क एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा मैटर करता है, लेकिन अगर आप लोग एक फ्रेशर हो तो आप लोगों के पास I am assuming ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं होगा, जो कि सही बात भी है। लेकिन वहाँ पर अगर आप लोगों ने अपने आप को सेट अपार्ट कर दिया तो बहुत ही सही है, ठीक है, तभी कुछ चांसेस हैं।
सेट अपार्ट करने के लिए क्या क्या तरीके हैं मैंने आपको बता दिया। प्रोजेक्ट्स बनाओ बढ़िया बढ़िया, रेज्यूमे के अंदर वो चीज़ें डालो जो कंपनी को रिक्वायर्ड है, ठीक है, वो कीवर्ड्स होने चाहिए। ATS friendly आप लोगों का रेज्यूमे होना चाहिए, क्योंकि उनके पास बहुत सारे रेज्यूमे आ रहे होते हैं, तो ATS friendly resume हमें बनाना है। कैसे बनाना है रेज्यूमे, उसके ऊपर मैंने एक वीडियो बना रखी है वैसे सेपरेटली, उसमें ATS resume बनाने की भी एक टेक्निक है, आप लोग जाके चेक कर सकते हो उस वीडियो को भी। अब नेक्स्ट बात करते हैं जॉब्स एंड सैलरी की, मतलब कहाँ कहाँ से आप लोग पहले तो अप्लाई कर सकते हो इसकी बात कर लेते हैं, सैलरी की बात हम बाद में करेंगे। तो आप लोगों को अगर जॉब्स पाने तो अप्लाई करने के लिए कुछ वेबसाइट है, shine.com है जहाँ पर data analytics की जॉब्स आ रही होती हैं विद जीरो एक्सपीरियंस भी, ठीक है। तो अगर आप लोगों के पास 0 ईयर्स एक्सपीरियंस है तो यहाँ पर बहुत सारी जॉब्स निकल रही होती हैं, वहाँ पर जाकर आप अप्लाई कर सकते हो। Then linkedin.com है जहाँ पर हर टाइप की जॉब आ रही होती है, मल्टीपल कंपनीज वहाँ पर जॉब पोस्टिंग डाल रही होती हैं। linkedin.com के ऊपर भी कुछ कुछ हैक्स होते हैं, अगर आप लोगों को अपने चांसेस बढ़ाने हैं, इंप्रूव करने हैं, तो 2-3 चीज़ें होती हैं जो आप कर सकते हो। पहले तो आप अप्लाई तो करोगे ही, लेकिन अप्लाई करने के अलावा आप कुछ चीज़ें और कर सकते हो, जैसे कि जो भी रिक्रूटर है जिसने वो जॉब डाली है उसको आप लोग डायरेक्टली अपना रेज्यूमे मेल कर सकते हो, उसका ईमेल आईडी निकालने का ट्राई करो कैसे भी करके। और साथ ही साथ उस कंपनी के अंदर जो लोग काम करते हैं उनसे आप लोग रेफरल के लिए बोल सकते हो कि ये जॉब आईडी है, ये मेरा रेज्यूमे है, आप लोग प्लीज़ मुझे रेफर कर दो, ठीक है। क्योंकि कंपनी के एम्प्लॉयज़ को भी फायदा होता है उसके अंदर। कंपनी के एम्प्लॉयज़ अगर किसी को सक्सेसफुली रेफर कराते हैं, वो आ जाता है कंपनी के अंदर, तो उनको भी कुछ पैसे मिल रहे होते हैं, तो वो ज़रूर आप लोगों को रेफर करेंगे अगर आप लोगों का रेज्यूमे स्ट्रॉन्ग है, अगर आप लोग उनको ठीक से रिक्वेस्ट कर पाते हो तो, ठीक है। और नेक्स्ट यहाँ पर मैंने कुछ कंपनीज लिखी है, मैकेंजी, बेन, BCG, Deloitte और भी मल्टीपल कंपनीज होती हैं। ये एरो बता रहा है बेसिकली किस तरीके से लोग प्रेफर कर रहे होते हैं कंपनीज के अंदर जाने में। तो मैकेंजी को सबसे ज़्यादा प्रेफर कर रहे होते हैं इन टर्म्स ऑफ जो पैसा मिल रहा होता है और जिस लेवल का जितना अच्छा काम मिल रहा होता है और करियर ग्रोथ जितनी ज़्यादा अच्छी होती है, तो उस तरीके से ये एरो है। और मल्टीपल कंपनीज होती है जो मैंने यहाँ पर नहीं लिखी, लाइक गार्टनर हो गई, KPMG हो गई, स्मार्ट क्यूब हो गई, टाइगर एनालिटिक्स हो गई, EXL हो गई, एक्सेंचर हो गई, और भी मल्टीपल कंपनीज होती हैं जो कि डेटा एनालिस्ट को हायर कर रही होती हैं। और ये सारी कंपनीज के अंदर ही अलग अलग तरीके का पैकेज बैंड भी होता है। तो यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा 3 लाख से 12 लाख पर एनएम का आप लोगों का इसके अंदर सैलरी बैंड होता है if you are a fresher. और काफ़ी ज़्यादा आप लोगों को दिख रहा होगा एक बहुत बड़ा रेंज कुछ ज़्यादा ही बड़ी है। तो हाँ, इसके अंदर मैंने आपको बताया था सैलरी के अंदर डिस्क्रिमिनेशन, इस फील्ड के अंदर मैंने ये देखा डिस्क्रिमिनेशन बहुत ज़्यादा हाई है। आप लोगों की सैलरी डिपेंड करती है कि आप लोग कितना ज़्यादा, आप लोगों का कितना अच्छा आपका रेज्यूमे, कितना अच्छा आपका बैकग्राउंड है, कितनी अच्छी तरीके से आप लोगों ने इंटरव्यू क्रैक किया, then आप लोग कितना अच्छा नेगोशिएट कर पाए, ये सब बहुत ज़्यादा मैटर करता है। मैंने देखा हुआ इसके अंदर कि एक ही टीम के अंदर दो लोग हैं, एक को 4 लाख पर एनम मिल रहे हैं, एक को 11 लाख पर एनम मिल रहे हैं, सेम काम कर रहे हैं बट फ़र्क है बैकग्राउंड का, फ़र्क है नेगोशिएशन स्किल का, फ़र्क है कितनी ज़्यादा उनको स्किल आती है, कितनी ज़्यादा उन्होंने इंटरव्यूज़ के अंदर अपने आप को प्रूव कर दिया, ठीक है। अगर आप लोग इंटरव्यूज़ के अंदर अपने आप को अच्छा प्रूव करते हो, टेक्निकल इंटरव्यूज, लॉजिकल इंटरव्यूज़ के अंदर, तो वो लोग HR को फीडबैक देते हैं कि हाँ ये बंदा हमें चाहिए, तो इतना पैकेज पे भी इसको लो, ठीक है। तो आप लोग जितना ज़्यादा इसके अंदर ओवर अचीवर रहोगे उतना ज़्यादा आप लोगों के लिए आसान रहने वाला है, क्योंकि बहुत ज़्यादा, मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा कट थ्रोट कॉम्पिटिशन है इस फील्ड के अंदर। Getting a job in data analyst for a fresher is not a easy task, बहुत मुश्किल होता है, बहुत जगहों पे आप लोगों को अप्लाई करना पड़ेगा, मतलब डेली आप लोगों को कम से कम 20-30 जगहों पे अप्लाई करना पड़ेगा और मल्टीपल सोर्सेज के थ्रू अप्लाई करना पड़ेगा। मैंने आप लोगों को बता दिए, और भी सोर्सेज होते हैं लाइक नौकरी हो गया, और भी मल्टीपल वेबसाइट्स हैं, जाके हर जगह अप्लाई करो, जहाँ भी आप लोगों को रेफरल्स मिल सकते हैं रेफरल्स लो।
सो that आप लोग एक जॉब पा सको। ये सारी स्किल्स तो आप लोगों को पता होनी ही होनी चाहिए। और उसके अलावा आप लोगों को प्रोग्रामिंग्स भी आती है, थोड़ी प्रोग्रामिंग के अंदर आप लोगों ने थोड़े अच्छे लेवल के प्रोजेक्ट बना रखे हैं तो वो आप लोगों के लिए प्लस पॉइंट ही होंगे। आप लोगों ने कुछ पेपर पब्लिश कर रखे हैं वो आप लोगों के लिए प्लस पॉइंट ही होंगे। बेसिकली अपने रेज्यूमे को आप लोगों को सेट अपार्ट करना है कैसे भी करके, तो जितना अच्छे तरीके से आप लोग वो कर पाओगे उतना ही ज़्यादा आप लोगों के सेलेक्ट होने के चांसेस होंगे और उतनी ही ज़्यादा आप लोगों का सैलरी बैंड में आप लोग ऊपर जा रहे होंगे, ठीक है। This was the data analyst roadmap. जो भी रिसोर्सेज वगैरह के लिंक होंगे वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, मल्टीपल लिंक्स डाल रहा हूँ तो आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हो उनको। अगर आप लोग यहाँ तक आए गए हो तो मतलब वीडियो आप लोगों को पसंद आई तो जरूर लाइक कर देना वीडियो को, कर देना चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं हो तो। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, इस टाइप की और भी वीडियो आएंगी। चलते हैं, मिलूंगा नेक्स्ट में, बाय बाय।